एक करनल अपने जुनियर के वाइफ के साथ बैर में बढ़ जाता है और उससे अपसेस्ट हो जाता है इसके बाद क्या होता है यह आज की मुवी में हम समझेंगे आज की मुवी है अपसेस्ट यह एक Korean मुवी है तो चलिए exploration स्टार्ट करते है इस मुवी का चो टाइम पेरेड है ये 1969 का है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि मिल्टरी का सेलिब्रेशन चल रहा होता है यहाँ पर करनल किम भी होता है ये एक वार हिरो होता है इसने जंग में बहुत अच्छा वर्क किया होता है आज इसका इस सेलिब्रेशन चल रहा होता है इसका जो सीनियर होता है इसे बहुत सारे दारू बिला देता है यह जो है यह हमारा में क्यारिक्टर है इसका नाम कीम है कीम को इस सेलिब्रेशन में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता वहाँ से बाहर आजाता है बाहर आकर अकिला ही बेटा हुआ होता है वहाँ कुछ उसके जुनियर्स आते है यह अपस में बाती करने लग जाते है यह कहते हैं किम का जो फादरिनला है यही इसका सीनियर है यह हमेशा है उसकी तारिफी करता रहता है दूसरा कहता है कि ऐसा नहीं है वो सच में एक war hero है फिर दूसरा उसे कहता है कि मैंने किम के बारे में कुछ सुना है किम के बारे में कुछ rumors होती है ये सब किम सुन रहा होता है अब Nixon में Кिम उसके office में दिखाए गया है वहाँ वै एक νय officer Moo-jin आय होता है उसकी अभी-भी बदली हुए होती है कीम इसके जो डॉक्मेंट्स है यह सब रिवीव कर रहा होता है कीम भूजीन को नहीं जानता कीम का जो और एक कलिक होता है यह भूजीन को जानता है वो कहता है कि तुम भी वार में थे कीम इंट्रेस्टेड हो जाता है और पोचता है कि तुम कहा थे कीम का कलिक कहता है कि कमांडर की नीचे था पर ये कभी भी सब करने के लिए नहीं गया था कमांडर के सब काम वुजीन करकर देता था इसलिए वुजीन को कभी भी वार में नहीं भेजा गया था वोजीन के किस से किम को उसका कलिक सुनाता है वोजीन जो होता है यह किम का बहुत बड़ा फैन होता है किम ने वार में जो सब किया होता है इसके चर्चे दूर दूर तक होते है किम ने भी यह सुने होते है और इसका बहुत बड़ा फैन बन चुका होता है किम जब इसके फाइल रिव्यू कर रहा होता है तो इसे पुछता है कि तुम्हारी वाइफ का नाम इस तरह से कैसे है बुजिन कहता है कि हो चाइनेज है इसलिए ही यह है बुजिन की वाइफ की बर्डेट और किम की बर्डेट यह दोनों सेम होती है इसले ये भी वो point कर कर देता है इसके बात हमें किम का घर दिखाया जाता है इसके wife और वो ये दोनों dinner कर रहे होते है इसके wife यहाँ बात कर रहे हुती है लिगिस इस तरह से वो और इसकी friends सब काम अप करने वाली है किम की wife और उसके जो friends होती है ये NGO के लिए काम करती है इसके बाद रात में हमें दिखता है कि ये दोनों intimate हो जाते है ये दोनों baby के लिए try कर रहे होते है पर इन्हें हो नहीं रहा होता रात में फिर ये बात करने लग जाते है तो किम की wife उससे कहती है कि हमारी यहाँ और एक neighbor आये है ये वुजीन और उसके wife ही होती है किम की wife का नाम ली सुक है तो ली सुक बोलती है कि यहाँ जो neighbor आये है उन्हें भी बच्चा नहीं है यहाँ की जो wife है वो Chinese है ली सुक कहती है कि उन्हें भी बच्चे नहीं है इसलिए मुझे उनसे बात करनी का मन करता है ली सुक के सब friends को बच्चे और इसे बच्चे नहीं है तो यह अच्छे से उनसे बात नहीं कर बाती है उसे लगता है कि वो वुजीन और उसकी जो wife है इससे वो अच्छा connect कर बाएगी ली सुक ने कीम को बोला होता है कि वुजीन की जो wife है यह birds बालती है किम को रात में जब नीन नहीं आ रही होती तो यह चलने लग जाता है चलते चलते उजीन की घर पर आ जाता है या जो भी सब बर्ड्स है इन्हें हो देखता है वो सिगरेट पी रहा होता है तो यह धुआ वो बर्ड्स पर छोड़ता है यहां फिर हुजीन की वाइफ आ जाती है, इसका नाम जॉंग होता है, जॉंग को भी नीन नहीं आ रही होती, जॉंग कीम से बोलती है कि ऐसा मत करो, उन्हें अच्छा नहीं लगता, वो उसे बुछती है कि क्या तुम बड्स को हेट करते हो, कीम कहता है कि नहीं, मैं सिर्फ उनका मजा लेना चाहता था, यह कहीती ही कि तो फिर ठीक है, यही से बुछती है कि क्या तुम आसपास ही रहते हो, यह कहता है कि हाँ, और इसके बाद यह अपने घर में चले जाती है, नेक सिन में कीम हमें डॉक्टर के पास आया हुआ दिखता है, उसे मेंटल इन्नेस होत है, तो यही वो चीज होती है, किम इसके बारे हैं बहुत ही इन्सिक्योर होता है, किम वार में था, बहुत सारे लोगों को उसे मारना पड़ा था, इसी वज़े से वो डिस्टर्ब हो चुका है, अब नेक सिन में हमें दिखता है कि ली सुक एक होस्पिटल में आई है, वहा हमने सिर्फ ट्रा ही नहीं किया है, जब ली सुक एक पेशंट के पास बेटी हुए होती है, तो पेशंट उसे पास बुलाता है, पीलो के नीचे से एक चाकु निकलता है, उसे मारने वाला होता है, तभी जौंग उसे हटा देती है, इसके हाथ में जौंग आ जाती है और ज प्लिज अब ये चाख को निकाल लो ये पैसन शान्त हो रहा है ऐसा वो दिखाता है पर वो किम की गन ले लेता है वो अपने आपको मारने की कोशिश करता है पर किम उसे बचा रहा होता है यहीं इनकी हाताबाय में गोली चल जाती है और जॉंक की कंदे पर लग जाती है इससे किम गन ले लेता है जॉंक को फिर होस्पिटल में एडमिट कर दिया जाता है इसके बाद हमें जो सब हाउस यह बात करते हैं यहाँ पर एक वाइब जो दिये हैं हमेशा रूमर्स फिलवाती है यह कहती है कि मुझे जाइनीज वाइब पसन नहीं आ रही जो रूड वेटर होते हैं उसी तरह से मुझे लगती है जिस स्पेशन ने गोली चलाई थी उसे अरेस्ट कर लिया जाता है जैसे मुझे मार रहा था उसके वाइब को ओली लगी है इससे जादो कुछ फरक नहीं पड़ता यह सिर्फ किम को इंप्रेस करने के पीछे पड़ा होता है हम नेकसिन में हमें दिखता है कि जॉंग बेड़ पर होती है उसकी मदर उसे देखने के लिए आती है जॉंग अप उसके पाज एक बास लेता है उसमें पानी भरता है और कुछ ना कुछ जुगाड़ करकर यह फूल उसके पास लेकर आता है किम फिर फेस से जॉंग के पास आता है उसने उसके लिए एक केक लाया होता है वह उसे खिलाता है जॉंग की इरिंग गी होती है यह किम के पास होत यह उसे लाकर देता है, यह खुद पहन नहीं सकती है, तो इसे वो पहन आता है, निक जिन जब आता है, तो किम जॉंग के बारे में ही सोच रहा होता है, इसे न्यूज मिलती है कि म्यूजिक रूम का जो ओनर है, वो पकड़ा जा चुका है, एक्चन में कमांडर इसके जो वा जाता है, तो वो कहता है, कि तुम्हें भी नाचना पसन होगा, किम इस पर चीर जाता है, उसके पास आता है, और कहता है, तुम क्या बोल रहे हो, इस पर तुम ध्यान रखो, किम वार में बहुत ही डेंजरस था, तो यह इससे डर जाता है, किम फिर उसके फ्रेंड के साथ यह दोनों वहाद चिल कर रहे होते हैं, बाते कर रहे होते हैं किम जब जो incident हो आता है, उसके बारे में बुछता है किम का friend किम को कहता है, कि dance करना यह एक अलग ही art है एक दूसरे में आप खुल मिल जाते हो, और music के साथ नाचते हो हम जब dance करते हैं, तो इससे बहुत ही खुशी होती है इसलिए मेरे पास मेरी सब clients आती है, वो सिर्फ अपने आप के लिए आती है नेक्स दिन जब आता है, तो Lee Suk, किम, Woojin और Jung, यह दोनों families मिलकर पिकनिक पर जाने वाले होते है यह जब वहाँ आते हैं, तो Woojin किम के जो war के किस्से थे, इसके बारे में बात करने लग जाता है इससे वो बहुत impressed होता है, तो इस details में समझा रहाता है Lee Suk के सुनना अच्छा नहीं लगता, वो बहुत ही uncomfortable हो जाती है, और वहाँ से चली जाती है Woojin भी toilet के लिए वहाँ से उठकर चला जाता है, किम और जॉंग यह तोनों अकेले होते है किम जॉंग से कहता है कि weird है, पर मुझे तुमसे ही पूछना है, क्या तुम मेरे साथ dance पर आ सकती हो यह फिर मैरस हो जाता है और खेता है कि बहुत stupid है जॉंग कहती ही कि नहीं, जबसे तुम मेरे birds देखने के लिए आये थे और hospital में जब तुम मुझे मिलने के लिए आये थे, तबसे मैं तुमारे बारे में ही सोच रही हूँ तुम मेरा हाल देखने के लिए आये तो मुझे यह अच्छा लगा था किम बे केता है कि दिन बर मैं तुमारे बारे में ही सोचता रहता हूँ जॉंग को किम का lighter पसनाता है, तो किम में lighter लेता है और जॉंग के purse में रख देता है इसके बद बहुत सारी dates बार जाते हुए, यह दोनों family हमें दिखती है और किम और जॉंग इन दोनों में एक tension बढ़ता रहता है नेकसिन में वुझीन और किम यह दोनों music room में होते है यह जो music सुन रहते हैं, इसमें वुझीन को बहुत ही जादा interest होता है यहाँ पर किम का एक friend आता है, इसका नाम Hux होता है यह भी उसके साथ war में ही था इसे देखकर यह बहुत ही surprise होता है यह जो music room का owner है, किम को हक्सु से जादा बात नहीं करने देता यह उसे एक kone में लेकर जाता है नेकसिन में हमें दिखता है, कि जॉंग एक tailor के पास आई हुई है वो party में जा रहे हुती है, तो एक dress वो buy कर रहे हुती है यह tailor उसे कहती है, यह जो dress तुम buy कर रही हो, यह बहुत गलत लगेगा जॉंग कहती है, कि मेरे husband को इस तरह से dress चाहिए इसलिए मैं कर रही हूँ, एक्चुल में जिस party में हुजिन और जॉंग जाने वाले होते है वो एक बड़ा commissioner आने वाला होता है, हुजिन को अपने commissioner को impress करना होता है तो इसलिए वो जॉंग को इस तरह से dress बहनने के लिए बोलता है जब इस party में बोचते हैं, तो उजिन का जो goal था, यह success भी हो जाता है commissioner जॉंग को ही देखता रहता है commissioner कहता है कि जब मैं इतनी beautiful lady देखता हो, तो मेरा फिर से दिल धढ़ने लग जाता है यहाँ पर किम भी होता है, और एक conversation हो सुन रहाता है commissioner फिर जॉंग के साथ dance करना चाता है, वो किम को गाना लगाने के लिए बोलता है किम को बहुत ही jealous में सुसता है, वो आपर तमाशा ख़ड़ा करना चाता है वो pretend करता है कि वो बहुत ही drunk है, पर commissioner मानता ने यह वो किम की चाल सक्सेस नहीं होने देता जब commissioner और जॉंग, इन दोनों का dance खतम हो जाता है तो जॉंग कीम के पीचे-पीचे बात्रूम में आ जाती है जॉंग के दी कि मैं तुमें ढोंड रही थी जॉंग उसे के दी कि अभी-भी जो तुम नहीं किया है, क्या वो तुमने परपस से किया है जॉंग उसके पास आती है, और दोने एक दूसरे को किस कर लेते है अब यह फिर से housewife सिखाई गई है यह जॉंग के बारे में gossip कर रही होती है जॉंग के race के बारे में वो बात चीत करती है वो कितनी घटिया है, यह वो बात ही करती है इसके बात जो rumors फैलाती है वो जॉंग के बारे में सब को कहती है वो कहती ही कि जॉंग के मदर और फादर जो थे यह वार में थे वार के बात यह refugee बन गए और यह कोरिया में आ गए यह मौंडन्स में रहते थे यही इसके जो फादर थे यह बहुत बिमार पढ़ गये और मर गये इसकी मदर इसे छोड़ कर चली गयी थी काम पर रखा था इसकी हाऊस्मेर थी इसकी मदर इन लो ने फिर उसके बेटी की और जॉंग की इन दोनों के शादी करवा दी इसकी Mother in Law इसे बहुत ही पसंद कहती है यह सब इने कह रही होती है अब Knicks Kommt में Music Room में हमें Kim दिखता है यह Dance कैसे करना है यह सिक रहा होता है Music Room का ओनर इसे ठीक से सिखाने ही पा रहा होता то वह हक्थू भी होता है हक्थू फिर इसे Dance कैसे करना है यह सिखा देता है इसे बोचता है कि क्या तुम प्यार में हो किम कहता है कि क्या ही इतना अबियस है हकसु कहता है कि तुम्हारी लाइफ में मुझे एकसाइटमेंट दिख रही है यह अपने एकसिन में में दिखता है किम और जॉंग अपने फैमिलिस के साथ फिर से डीनर करे होते जब किम की वाइफ और जॉंग का हस्बन ये दोनों वहाँ से चले जाते है तब किम पेपर लिखता है कि उसे बाहर जॉंग से मिलना है ये पेपर वो पढ़ती है और वो रख लेती है ये भी पेपर उसे एक location बदा देती है यह दोनों एक दूसरे से मिलते है और एक जगा पर आ जाते है जॉंग कीम की तारिफ करती है वो इसके बाद यह दोनों इंटिमेट हो जाते है अब दिन रात कीम उसके बारे में ही सोचता रहता है कीम को जॉंग के साथ अकेला होना होता है तो वो जीन को कही दूसरे शहर में कुछ दिनों के लिए भेज देता है assignment पर वो जाने वाला है ये जॉंग को कही कर वो चला जाता है जब रात होती है तो किम जॉंग के पास आता है किम जब दर्वाजा खट-कड़ता है तो जॉंग कहती है कि मुझे नहीं लगता कि मुझे दर्वाजा ओपन करना चाहिए वो दर्वाजा खोल कर पुछती है कि तुमने डिलिबरेटली किया है मिरे हस्बंड को तुमने दूर भेज़ दिया है वो कहती है कि हम जो ये सब कर रहे है ये मुझे गलत लग रहा है किम फिर वहाँ से चला जाता है किम मुजिक रूम में आता है और अपने फ्रेंड के साथ बहुत पी रहा होता है उसका फ्रेंड उसे पूछता है कि क्या हुआ है वो उसके साथ जो हो रहा है वो ये सब बढ़ देता है उसका फ्रेंड उसे कहता है यह जो सब तुम करे हो यह बहुत ही गलत है किम इसकी मानना नहीं चाता किम ने अपने वाइफ को भी दूर भेज़ दिया होता है किम का बड़े होने वाला होता है तो कुछ नेबर्स आती है और उसे सूप देखा जाती है यही सूप लेकर फिर उस जोंग के पास आ जाता है उसे कहता है कि मुझे पता है कल तुम्हारा बड़े है हम यह दोनों मिलकर खा सकते है यह उसे कहता है कि मैं सो भी नहीं पा रहा सास भी नहीं गए पा रहा मुझे क्या हो रहा है यह समझ में नहीं आ रहा यह दोनों फिर सूप पीते हैं जॉंग कहती है कि तुमने मुझे जोसब कहा यह मैं भी महसूस कर रही हूँ इसके बाद वो उसे बेड़रू में लेकर आती है और यह दोनों इंटिमेट हो जाते हैं किम जॉंग को म्यूजिक रूम में लेकर आता है जॉंग और उसके हस्बंड की जो relationship है कुछ भी सही नहीं है वो कुछ ये महसूस नहीं कर बाती जब ओ किम के साथ होती है तो ओ पैर में होती है ओ खेती है कि तुम ही हो जिससे मैंने पैर किया है किम को call आता है उसे पता जलता है कि जॉंग की जो mother-in-law है यह होस्पिटल में, जॉंग फिर उसे होस्पिटल में लेकर जाता है एक्चुल में जॉंग की मदर इनला बिमार नहीं होती है तो उसकी मदर होती है यह कुछ जादा सिरिस बिमारी नहीं होती जॉंग फिर अपनी मदर को देखकर वहाँ से जा रही होती है तो उसके mother-in-law उसे रोक लेती है जोंग की mother-in-law उसे कहती है कि मुझे पता है कि मेरा जो son है यह सही आदमी नहीं है तुम में मेरी बेटी जैसी हो तुम पैर में हो यह मुझे पता है तुम यह जो सब कर रही हो इसे में तुम्हें रोकने वाली नहीं जोंग की mother-in-law ने उसे बच्पन से बला है इसके daughter की तरह होती है यह खुश रहे है ऐसा ही को चाहती है इसलिए इसको support हो करती है किम जोंग को घर पर छोड़ने के लिए आता है जोंग उसे कहती है कि mother-in-law को सब पता चल चुका है जब मैं मेरी mother-in-law से मिली बहुत डिस्टब हो जाता है उसे idea आता है कि अगर उसने जोंग के पती को frame कर दिया और वो जेल में चला गया तो जोंग के साथ हमेशा रह सकता है कीम का friend हाक सोजोता है यह illegal काम करता है इंपोर्ट एसपोर्ट यह illegal तरीके से कर रहाता है तो इसकी मदद लेकर वो हुजीन को frame कर देता है हुजीन की mother फिर custody में उसे मिलने के लिए आती है तो हुजीन कहता है कि मैंने यह सब नहीं किया इसकी mother इसे believe करती है जब यह जोंग के पास होती है तो जोंग को कहती है यह मुझे पता है कि मेरे son नहीं यह नहीं किया वो जूट बोलता है यह भी मुझे पता है पर इस बार वो जूट नहीं बोल रहा तुमने यह सब करवाया है यह मुझे पता है तुम यह सब सही करोगी जोंग फिर कीम के पास आती है उसे अपने husband की मदद करने के लिए कहती है नेक्स सीन में housewives जो थी है बात करी हुथी है जो अफा फैलवा थी है इससे हमें पता चलता है कि कीम का जो जॉब है वो अब steady नहीं रहा उसका जॉब जा सकता है उसे under review डाला गया है दूसरी housewives जो पूछती है किम जब घर पर आता है तो उसके wife उसे congratulations करती है क्योंकि आज उसका promotion हो चुका है किम का job under review था तो उसके promotion के लिए था अब वो अलग जगा जाने वाला है वहाँ इनके सब friends आयो होते है और यह celebration कर रहे होते है यहाँ पर जॉब भी आयो होती है चॉंक बाहर बार भी को कर रहे होती है तो उसके पास कीम आजाता है कीम उसे कहता है कि जहाँ मेरा transfer हो रहा है वहाँ मैं हुजीन को भी लेकर जाओंगा यानि कि हम दोनों एक साथ रह सकते है चॉंक कहती है किम उसके साथ नहीं जाने वाली कीम फिर उस पर चीट जाता है कहता है तुम्हारे बिना में नहीं रह सकता तुमने जिस तरह से मुझे भूला दिया है वैसे मैं तुम्हें नहीं भूला सकता चॉंक फिर उसे चटक कर अंदर आ जाती है उसके पीचे पीचे कीम भी अंदर आता है और ये पूरा तमाशा खड़ा कर देता है इसी डिनर में उसे न्यूज मिलती है कि हो फादर बनने वाला है उसके वाइफ और जो वो ट्राय कर रहे थे एक फैमिली के लिए वो फैमिली अब उसे मिलने वाली है पर इस सब को उसने तैसनेस कर दिया है इसके बाद किम के जो father-in-law होते है इनके साथ वो बेठा हुँ होता है किम ने जो भी किया था इसके वज़े से इसका promotion चला गया है इसके father-in-law से कहते है तुम फिर से जंग में चले जाओ तुम वहाँ जाकर एक दो साल रहोगे अपने आप पर reflect करने का तुम्हे समय मिलेगा ये भी इस पर बहुती चिट गए होते है कहते हैं कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेरी बेटी भी pregnant है इसे इस situation का बहुती बुरा लग रहा होता है फिर भी अपने सनिन-law को और एक chance हो दे रहा होता है अब जब किम चला जाने वाला है तो जॉंक के पास आता है वो कहता है कि तुम्हारे husband से मुझे apologize करना है जॉंक कहती है कि वो अब यहां नहीं रहना वो seaule चला गया है जॉंक और वो अब एक दुसरे के साथ नहीं रहना चाते किम उसे कहता है कि मैं वियत नाम जा रहा हूँ तुम भे मेरे साथ चल सकती हो वो उसे बुछता है कि क्या तुम मुझसे अभी भी प्यार करती हो वो कुछ भी बोलती नहीं तो यह कहता है कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करता हूँ अगर तुम्हें वियत नाम नहीं आना तो उसके पास है थाईलेंड है वहां हम रह सकते हैं जिन सबसे हम दूर जा सकते हैं एक नई लाइफ स्टार्ट कर सकते हैं चौंगे दिये मैं अभी भी मैरीड हूँ मैं यह सब छोड़कर मेरी लाइफ छोड़कर तुम्हारे पीछे नहीं आ सकती है किम कहता है यह तुम्हारे बिना मैं जी नहीं सकता मैं सफोकेट हो रहा हूँ इसे जो दर्थ है वो अब ज़्यादा ही महसुस हो रहा है वो अपनी गन लेता है और अपने हाड पर रखता है और गोली शूट करता है निकसिन में हाउस वाइप सी जो कनवर्सेशन है इस सामें पता चलता है कि किम बढ़ चुका है जो गोली लगी थी इसके हाड के पास से चली गई थी इसके बाद दो साल गुज़र जाते है जोंग एक पारिटी में होती है उससे नीचे बुलवाया जाता है कुछ आर्मी के ओफिसर्स वहाँ आयो होते है ये फिर उसे मैसेज देते हैं कि किम वार में मर चुका है किम वार ओफिसर की तरह नहीं गया था आर्मी के जो सब लोग थे उन्हें वार में वहाँ जाकर वो हेल्प कर रहा था वो अगर वहाँ ओफिसर होता तो बच जाता पर उसे बचना नहीं था वो लटते लटते ही मर गया था किम का नाम भी इन लोग को पता नहीं था किम मरने के पाद इसके पॉकिट जब इन्होंने चेक की है तो उसमें जॉंग और किम इन दोनों के फोटो थी इसके बाद वो जॉंग को ट्रैक करते करते यहां तक आ चुके है जॉंग ने किम को पताया था कि उसे कभी भूलना नहीं है किम ने अपना वादा निभाया था चॉंग के उनिस मिलती है तो फुट फुट कर रोने लग जाती है यहां मूवी कतम हो जाती है पर अगर हम कैरेक्टर के बारे में सोचे तो किम डिस्टब था जब वो वार में गया था बहुत सारे लोगों को उसने मारा था तो इससे वो सही से जी नहीं पा रहा था उसके पास सब कुछ था उसकी वाइफ थी और उसे लाश में पता चला था कि उसे बच्चा पे होने वाला था उसे बहुत सारे चांसेस मिले थे कि अपने लाइफ को वो सही कर सकता था जो एक कर रहा था एक गलत कर रहा था उसके फ्रेंड नी भी उसे बताया था कि ये गलत है पर ये मानने नहीं वाला था जौंक के साथ जब वो था तब उसे एक comfort मिल रहा था इसी comfort के लिए उसे अपसेस्ट हो चुका था अगर आप अपना comfort किसी दुसरे आद में ढूंडते हो तो यही अपनी life बरबाद करते हो आप भी खुद को खुश रख सकते हो किसी और पर अपनी खुशी के लिए डिपेंड होना ये बहुत गलत है किम ने लास्ट में एक तरह की खुदखुशी ही कर ली अब अगर हम जॉंग के पैर में सुचे तो उसका पती भी सही नहीं था उसे वायलेट करने वाला जो कुनेगार था उससे उसकी शादी करवा दी गई थी जॉंग ने कभी पैर महसूस नहीं किया था इसे वज़े से किम के पैर में उपड़ गई थी इसके बाद उसे रियलाइज हुआ कि वो जो कर रही है ये गलत कर रही है ये उसने सुधा नहीं कुशिश की पर किम तब तक बहुत ही अफसेस्ट हो चुका था इस मोवी में हमें गलत रिलेशन्शिप की ट्रैजेडी दिखाई किया है ये ही हम आज का वीडियो खतम करते है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मोवीज लेकर आत रहत हो तो फ्लीज इस चानल के सबस्क्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूर के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया